नमस्कार दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं सर्दी आने वाली है तो रात को हमें कभी लगता है फैन चला देना चाहिए कभी फिर सर्दी भी लगती है तो रजाय की जरूत भी पड़ता है तो उसके लिए फैन की स्पीड कंट्रोल हो जाए तो उसके लिए आज रेगुलेटर कैसे लगाएंगे यह हम आपको बताएंगे यह देखिए मैं इस अपने बॉर्ड में रेगुलेटर कैसे फिट करूँगा पूरी चांद करें दिखाता हूं आपको यह रेगुलेटर मैं लगाने वाला हूं और सबसे पहले अपने में स्विच एम सीवी डाउन कर लीजे इन्विटर आफ कर लीजे अब बॉर्ड को ओपन करें मैंने बॉर्ड ओपन कर लिया है और मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूं फैन का जो स्विच है वो अंदर कहां पे है तो फैन का स्विच है आप देख सकते हैं नीचे एफ लिक राहा है जहां पर ये फैन का सबसे पहले हमें और ये जो स्विच मैं उपर दिखा रहा हूं ये फ्री रहता है मेरा इसका कोई यूज नहीं होता कभी तो इसी में मैं रेगुलेटर फिट करूंगा आज तो ये कभी यूज नहीं होता तो सबसे पहले ही ये हमें निकालना होगा तो इसके लिए मैं इसे ओपन करता हूँ अभी मैं इस वायर को खुल देता हूँ लेकिन इसका कुछ काम नहीं है तो इस पर टेप लगा के इसको ऐसे छोड़ देंगे बोर्ड के अंदर लेकिन टेप जरूर लगा दे वरना ये शोट हो जाएगा कहीं मैंlagen क्जिऻर लेकिन एपेड़ में काता हूँ आरी बोर्ड़ अभी मैं इसका दोस्तों एक वायर ले लेते हैं उसको हमें ऐसे जोड़ते हैं जो अपने वायर अटाई थे अब इस वाले से दूसरे स्विच को जोड देते हैं क्योंकि एर तिंग वायर होता है कॉमन होता है और बीच वाला स्विच निकाला है तो इसलिए अब इनको जोडना है तो तार के तुरूई जोडना पड़ेगा आब देखें दोस्तो अब यह मुझे निकालना पदैगा मैं निकाल डिया ये रहाidents अब हिआ लगाना है मुझे er इस ऊदी तो चलिए दोस्तो अब रखुलेटर इसमें पहलेIVE करते हैं दोस्तो कर रेगुलिटर थोड़ा बहुत फित नहीं तो उसको थोड़ाbé करें आरी वगेरा से प्लास से थोड़ा सा उसके खाट ले तो फिट आ जायागा वह कटिंग थोड़ी होती है थोड़ी बहुत तो जरूर करनी पड़ती है अब यह फिट हो गया इसमें मैं बताता हूं आपको कैसे फिटिंग होगी वायर की सबसे पहले तो वह वायर जो हमने अठाई तोहिने ऐसी लगाएं जैसे हम्ने अठाई थे इन्वेटर का नीचे था नीचे से लगा दियो ही وायर जैसे नीकालो वैसे लगा तो बस चेड़ नाम को होई है फैन का अब फैन का जो स्विच है उसमें से हमें उसका वायर निकालना है नीचे तो common वायर वह नहीं जो दूसरा उसका half होती है वह निकालनी है यह निकाल ली है मैंने अब इसको कैसे लगाना है मैं बता तो अब जो रेगुलेटर में दो वायर है तो एक वायर में तो फैन का वायर लग जायागा ऐसे दूसरा वायर रेगुलेटर का वही लगाना है जहांसे हमने फैन का स्विच में से हटा जाता है ऐसे जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा पा रहा हूँ तो यहाँ पर मैंने taping कर दिये हैं मैंने wire लगा दिये हैं अब हम इसको test करते हैं हम देखो यहाँ पर mcb on करें हम देखो यह 0 पर में से 1 पर कर देते हूं और fan देखो motion करने लगा गोबने लगा लेकिन स्लो गोब रहा है क्योंकि वन पॉइंट पे अभी अब हम इसकी स्पीड दिखाते हैं कैसे कैसे कंट्रोल होगी अब अगर मैं इसे टू पे करता हूँ फोर पे कर देता हूँ तो इसकी स्पीड फिर बढ़ागी इसका मतलब रेगुलेटर काम कर रहा है और इसे कंट्रोल कर रहा है ऐसे ही आप घर पे लगा सकते हैं और यह लक्र तैयार है अब आप मन चाहे तरीके से फैन की स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं धन्यवाद